अब यहाँ पे क्या है, pentagonal pyramid base 25 mm side axis 50 mm long has one of its triangular faces in the VP. मैं क्या बताया था, जहाँ भी पिरामिड या कोन का बात करें और ट्रायंगुलर फेस बोले या इसको अपन जनरेटर बोल लें या इसको अपन स्लैंट एज बोल लें, एक ही मतलब होता है तीनों का, है ना। और ये क्या करता है, ट्रायंगल का जो दो ऐसा इंक्लाइंड फेस रहता है, ट्रायंगल का जो दो इंक्लाइंड फेस रहता है ऐसा वाला, उसकी बात करता है ना, यही बताया था मैं, ठीक है, याद रखना है, तुरंत आपके दिमाग में आना चाहिए। मतलब ये किसकी बात कर रहा है, स्ट्रक्चर की बात कर रहा है, ठीक है। आ जाओ वापस यहाँ, तो क्या बोलता है, one of its triangular faces, मतलब ये स्ट्रक्चर नीचे होगा, ये समझ में आ रहा है मेरे को पढ़ के। And edge of the base contained by that face makes an angle 30, ये साइड का इंक्लिनेशन आपको दिया हुआ है। इसका मतलब पहला इंक्लिनेशन आपको ऐसा बोल दिया कि triangular face in the VP रहेगा, ये पहला इंक्लिनेशन मिल जाएगा आपको यहाँ से। और ये दूसरा एज ऑफ द फेस मतलब साइड होता है, तो ये दूसरा इंक्लिनेशन दिया है एचपी से। तो मेरे को ये पता है सेकंड इंक्लिनेशन जहाँ रहेगा ऑब्जेक्ट वहीं बनेगा, तो ऊपर ही बनेगा ऑब्जेक्ट। और दूसरा चीज़ मेरे को साइड चाहिए, edge of the base content by that face, है ना, साइड चाहिए मेरे को, इसका मतलब। तो साइड में पेंटागन को कैसे बनाऊंगा, ऐसा तभी मेरे को साइड मिलेगा नीचे। तो ये मैंने पेंटागन बनाया, आपको पता है कैसे बनाते हैं पेंटागन, आपको पेंटागन का सेंटर कैसे लेना है वही बता चुका हूँ मैं, कैसे लेना है। ये पॉइंट है, इसका अपोजिट साइड ये है, इसका मिड पॉइंट निकाल लेना, जोड़ देना। ये पॉइंट है, इसका अपोजिट साइड ये है, इसका मिड पॉइंट निकाल लेना, जोड़ देना, सेंटर मिल जाएगा। तो ये पिरामिड मैंने बना लिया, पेंटागन का साइड आपको 25 दिया है और इसका एक्सिस का हाइट आपको 50 दिया है, बन जाएगा। अब क्या है, क्या बोल रहा है कि जिस ट्रायंगुलर फेस में साइड है, तो देखो ये भी एक ट्रायंगुलर फेस है आपका, ये भी एक ट्रायंगुलर फेस है आपका, लेकिन इस ट्रायंगुलर फेस में साइड नहीं है, पॉइंट है। इस वाले ट्रायंगुलर फेस में साइड है 1 और 5, मतलब 1 5 वाला साइड आपको मिल रहा है। तो इस ट्रायंगुलर फेस को आपको इन द वीपी करना है। तो आप क्या करोगे, ये वाले को यहाँ बना दोगे, तो ये ओ को इधर लिया और ये 1 5 ले लिया, ओ और 1 5 मेजर करके इधर बना दिया, इसको पकड़ के ऐसा बना दिया। तो अब क्या करूँगा, 1 5 से 3 का डिस्टेंस मेजर करूँगा, यहाँ रख के इधर आर्क काटूंगा, ओ से 3 का डिस्टेंस मेजर करूँगा, यहाँ रख के इधर आर्क काटूंगा, 3 मिल जाएगा, ये जोड़ दिया। अब फिर 1 5 से ओ, 1 5 से 2 4 मेजर करके ये ओ 2 4 बना लिया, जुड़ गया। तो ये ट्रायंगल आपका ऐसा बन गया, यहाँ से प्रोजेक्ट किया, यहाँ से हॉरिजॉन्टल प्रोजेक्ट किया, पेंटागन बन गया आपका। अब जैसा कि हमने देखा, इसको जोड़ दिया एक्सिस में, रेफरेंस लाइन के नज़दीक कौन सा पॉइंट है, 1 5, तो 1 5 से जो जो बनेगा डॉटेड बनेगा, लेकिन 1 और 5 तो आउटलाइन में है, तो आउटलाइन डॉटेड नहीं बन सकता, तो ये डार्क हो गया। लेकिन 1 ओ से जुड़ा है वो डॉटेड बनेगा, 5 ओ से जुड़ा है वो डॉटेड बनेगा, ठीक, ये बन गया। अब क्या बोल रहा है कि जिस साइड में आपका ट्रायंगुलर फेस में एक साइड था ना, ओ और 1 5, तो 1 5 मेरा साइड है। अब ये वाला जो साइड है जो ट्रायंगुलर फेस में है वो आपको 30 डिग्री एचपी से इंक्लाइन करना है। तो यहाँ से 30 डिग्री इंक्लाइन किए, ये 1 5 को ये वाला जो है ये वाले को इधर बना दिए, ये पॉइंट मिल गया आपको 1 5। अब क्या करना है आपको, देखो ध्यान से, अब ये वाला पेंटागन का एंगल होता है 72 डिग्री, होता है कि नहीं होता है, लेकिन अब ये तो यहाँ पे जो पेंटागन बना है ये कंप्रेस हो गया ना, तो इसका एंगल चेंज हो जाएगा, ये एंगल अलग है, तो ये एंगल आप मेजर करना पहले कितना है, उतना ही एंगल यहाँ रख के इधर और यहाँ रख के इधर बनाओगे जितना इसका एंगल है। फिर यहाँ से आप ये डिस्टेंस मेजर करोगे, यहाँ इधर बना दोगे, यहाँ से ये डिस्टेंस मेजर करोगे, यहाँ से इधर बनाओगे। फिर जैसे ही आपको 4 और 2 मिल जाएगा तो 4 से 3 का आर्क, 2 से 3 का आर्क मेजर करके यहाँ काट दोगे।
फिर ये थ्री पॉइंट जैसे मिला तो थ्री से ओ का डिस्टेंस मेजर करोगे, थ्री से ये वाले ओ का डिस्टेंस मेजर करोगे, यहाँ थ्री पे रख के ऊपर ओ और नीचे ओ बना दोगे इसके परपेंडिकुलर, तो ये आपका पेंटागन बन जाएगा। फिर यहाँ से इसको नीचे प्रोजेक्ट किए, यहाँ से हॉरिजॉन्टली प्रोजेक्ट किए, तो ये जुड़ गया आपका, तो पेंटागोनल पिरामिड बन जाएगा। और दूसरा चीज़ आप देखोगे रेफरेंस लाइन के नज़दीक कौन सा पॉइंट है, फाइव वाला, तो फाइव वाले का जो जो जुड़ा है वो डॉटेड बनेगा। बाकी फाइव से वन जुड़ा है, फाइव से ओ जुड़ा है, ये दोनों आउटलाइन में है, तो आउटलाइन कभी भी डॉटेड नहीं हो सकता। तो केवल ये फाइव और फोर जो अंदर जुड़ा हुआ है इसको आपको डॉटेड बनाना है, बाकी पूरा डार्क बनेगा।